So hello and welcome दोस्तों, मैं हूं और आप देख रहे हो High-Tech Bro. दोस्तों आज का वीडियो में मैं आपको बताऊंगा best smartphones under 22000। दोस्तों ये बजट उन सब लोग को अट्रैक्ट करता है जिनका बजट या तो 20,000 है नहीं तो 25,000 है। जिनका 20,000 बजट है वो लोग 2,000 और बढ़ा देते हैं ताकि उन लोग को और ज्यादा रैम और स्टोरेज मिल सके, और जिनका 25,000 बजट होता है वो लोग थोड़ा डिस्काउंट के लिए वेट करते हैं। इस वीडियो में आप लोग को आपका चॉइस का फोन जरूर मिल जाएगा, बस वीडियो आगे पूरा एंजॉय कीजिए। वैसे दोस्तों अगर हम लोग चैनल पर आप लोग न्यू हो तो प्लीज हम लोग चैनल High-Tech Bro को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है, तो प्लीज कर लेना और नोटिफिकेशन को भी ऑल में सेट कर देना ताकि हम लोग जब भी नया वीडियो डाले आपके पास सबसे जल्दी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और दोस्तों आगे अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना। दोस्तों फिफ्थ नंबर पे हम लोग का पास है वीवो की तरफ से वीवो iQOO Z3। इसमें आप लोगों को 6.58 इंचेस का एक फुल HD plus 90 hertz वाला LCD display देखने को मिल जाता है, जिसमें आप लोग HDR 10 plus का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग को मिल जाता है स्नैपड्रैगन का 768G, जो एक 7nm वाला चिपसेट है और ये एक 5G chipset है जो इस फोन को फ्यूचर प्रूफ बना देता है। कैमरा के बारे में बात करें तो इस फोन के पीछे में आप लोग को मिल जाता है triple camera setup sixty four plus eight plus two megapixel का, और सामने में आप लोग को एक सिक्सटीन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इसके साथ इसमें आप लोग को मिल जाता है चार हजार चार सौ एम एच की बैटरी, जो 55 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। फाइनली अगर प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इस फोन का जो बेस्ट वेरिएंट है वो है six G B plus one twenty eight G B, जो आप लोग को मिल जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर में। और इस फोन का जो eight G B plus one twenty G B वाला वेरिएंट है वो आप लोग को मिल जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज के अंदर में, जो आपका बजट के अंदर में आ जाता है। तो अगर आप लोग को एक वीवो का फोन चाहिए तो इस प्राइस सेगमेंट में ये फोन आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि आप लोग को एक फाइव जी फोन भी मिल रहा है। बट अगर आप लोग को फोर जी फोन से कोई भी दिक्कत नहीं है तो वीवो की तरफ से आप लोग वीवो वी ट्वेंटी को भी देख सकते हो, जो इसी बजट के आसपास में आप लोग को मिल जाएगा। और उसमें आप लोग को एमोलेड डिस्प्ले के साथ एक बढ़िया कैमरा सेटअप भी देखने को मिल जाएगा। बेस्ट बाय लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। बाय the way दोस्तों हम लोग का लिस्ट में जितना सारा फोन है उनसे आपका बेस्ट बाय लिंक आप लोग को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अगर आप लोग खरीदना है तो वहाँ से आप लोग खरीद सकते हो। अगर वहाँ से अगर आप लोग खरीदते हो तो हम लोग चैनल को थोड़ा सा मदद मिल जाता है ऐसे और वीडियो आप लोग के लिए लाने के लिए। दोस्तों इसके बाद फोर्थ नंबर पर हम लोग के पास जो फोन है वो सैमसंग की तरफ से है और उसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी F62। इसमें आप लोग को एक 6.7 इंचेस का full HD plus super AMOLED plus display देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोग को मिल जाता है सैमसंग का एक्सिनोस 9825, जो एक बहुत ही कैपेबल चिपसेट है। इसे आप लोग बढ़िया परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो। कैमरास के बारे में बात करें तो दोस्तों इस फोन में आप लोग को मिल जाता है पीछे में quad camera setup sixty four plus twelve plus five plus five megapixel का, और सामने में आप लोग को एक थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इसके साथ आप लोग को मिलता है बहुत ही बड़ा सात हजार एम एच का बैटरी, जो ट्वेंटी फाइव वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। फाइनली प्राइस के बारे में अगर बात करें तो दोस्तों इस फोन जो बेस वेरिएंट है six plus one twenty G B वो आप लोगों को मिल जाए ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर में, और इसका जो eight G B plus one twenty G वाला वेरिएंट है वो आप लोगों को मिल जाएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड के अंदर में। बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। ऑल ओवर दोस्तों अगर आप लोग सैमसंग की तरफ से एक ऑलराउंडर फोन चाहिए इस प्राइस सेगमेंट में तो ये फोन आप लोग के लिए बेस्ट होगा। बट दोस्तों ये फोन फोर जी है तो ये सेक्रीफाइस आप लोग करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग को फाइव जी फोन चाहिए सैमसंग की तरफ से इस प्राइस सेगमेंट में तो आप लोग Samsung Galaxy A twenty two five G की तरफ देख सकते हो, जिसमें आप लोग को डायमेंसिटी का सेवन हंड्रेड चिपसेट देखने को मिल जाएगा। तो ये भी ऑप्शन आप लोग कंसिडर कर सकते हो।
दोस्तों, उसके बाद थर्ड नंबर पे हम लोग का पास है Xiaomi की तरफ से Mi 10i। इसमें आप लोग को मिलता है 6.67 इंचेस का एक full H D plus one twenty hertz वाला I P S L C D display, जिसमें आप लोग एच डी टेन प्लस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग मिल जाता है स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी, जो ऑब्वियसली एक फाइव जी चिपसेट है और काफी बढ़िया परफॉर्मेंस आप लोग प्रोवाइड कर देगा। कैमरे के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग मिल जाता है क्वाड कैमरा सेटअप पीछे में hundred eight mega pixels plus eight plus two plus two mega pixels का, और सामने में आप लोग एक सिक्सटीन मेगा पिक्सल्स का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। इसका साथ आप लोग को इसमें मिल जाता है चार हजार आठ सौ बीस एम एच की बैटरी, जो thirty three watt fast charging को सपोर्ट करता है। दोस्तों फाइनली अगर प्राइस के बारे में बात करें तो इस फोन का six GB plus one twenty GB वाला वेरिएंट है वो आप लोग को मिलेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज के अंदर में। बाकी और एक वेरिएंट है इसका six plus sixty four GB, जो आप लोग को मिल जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज में। ऑल ओवर दोस्तों अगर आप लोग को Xiaomi की तरफ से एक फाइव जी फोन चाहिए तो आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा। बट अगर आप लोग फोर जी से भी काम चला लोगे तो और एक बढ़िया ऑप्शन है Redmi Note 10 Pro Max, जिसमें आप लोग वन ट्वेंटी हर्ट्ज का साथ सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और प्राइस के हिसाब से भी थोड़ा सा आगे निकल जाता है Mi 10i से। तो आप लोगों को दोनों का बेस्ट वैल्यू मिल जाएगा नीचे। आप लोग अपने हिसाब से कोई भी कंसिडर कर सकते हो। दोस्तों उसके बाद सेकंड नंबर पे हम लोग के पास है Realme का तरफ से Realme X3 Super Zoom। इसमें आप लोग सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का वन ट्वेंटी हर्ट्ज वाला I P S L C D display देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग को मिल जाता है स्नैपड्रैगन का एट फिफ्टी फाइव प्लस, जो एक सेवन एन एम वाला चिपसेट है। कैमरा के बारे में बात करें दोस्तों इसमें आप लोग मिल जाता है क्वाड कैमरा सेटअप पीछे में sixty four plus eight plus eight plus two mega pixels का, और सामने में आप लोग को डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है thirty two plus eight mega pixels का। और इसके साथ आप लोग इसमें मिल जाता है चार हजार दो सौ एम एच की बैटरी, जो थर्टी वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बट दोस्तों ये फोन एक फोर जी फोन है और इसमें आप लोग को थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑडियो जैक भी देखने को नहीं मिलता है। फाइनली अगर प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इस फोन का जो eight G B plus one twenty G वाला वेरिएंट है वो आप लोग को मिलेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड के अंदर में। दोस्तों अभी रियलमी डेज चल रहा है, मतलब ये ऑफर प्राइस है। आप लोग अगर ये फोन चाहिए आप लोग जल्दी जल्दी ले लेना, क्योंकि ट्वेंटी टू थाउजेंड के अंदर में आप लोग एट फिफ्टी फाइव प्लस मिल रहा है और बढ़िया कैमरा सेटअप भी मिल रहा है। तो आप लोग अगर एक फोर जी फोन से दिक्कत नहीं है तो आप लोग आंख बंद करके इस तरफ जा सकते हो। बाकी अगर आप लोग को रियलमी की तरफ से एक फाइव जी फोन चाहिए इस प्राइस सेगमेंट में तो आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा Realme X7। दोस्तों फाइनली नंबर वन वाला फोन बताने से पहले अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज High-Tech Bro को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम लोग ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली लाते रहते हैं, हम लोग के साथ जुड़ के आप लोग को बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। दोस्तों नाइन्टी सेवन परसेंट लोग अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज कर लेना, और वीडियो अगर आप लोग को अभी तक पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर दे देना। दोस्तों फाइनली नंबर वन पे हम लोग का पास है Poco X3 Pro। इसमें आप लोग मिल जाता है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस का full H D plus one twenty hertz वाला I P S L C D display, जिसमें आप लोग एच डी टेन प्लस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग मिल जाता है स्नैपड्रैगन के एट सिक्सटी। तो परफॉर्मेंस वाइज इस प्राइस सेगमेंट में इसका आसपास कोई भी नहीं है, एकदम बेस्ट परफॉर्मेंस आप लोग मिल जाएगा इस प्राइस सेगमेंट में। कैमरा के बारे में बात करें तो दोस्तों इस फोन के पीछे में आप लोग को मिल जाता है quad camera setup forty eight plus eight plus two plus two mega pixels का, और सामने में आप लोग को एक ट्वेंटी मेगा पिक्सल्स का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इसके साथ आप लोग को मिल जाता है पाँच हजार एक सौ साठ एम एच का बैटरी, जो थर्टी थ्री वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बट दोस्तों इसमें एक ही प्रॉब्लम है, ये फोन फोर जी फोन है। तो अगर आप लोग को ये फोन लेना है तो ये एक सेक्रीफाइस आप लोग को करना पड़ेगा। फाइनल प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इस फोन का जो eight G B plus one twenty G B variant है वो आप लोग को मिल जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड के अंदर में। बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग देखने को मिल जाएगा।
तो दोस्तों अभी बात करते हैं आप लोग के लिए कौन सा फोन सबसे ज़्यादा बढ़िया होगा। तो अगर आप लोग को एक परफॉर्मेंस बेस्ड फोन चाहिए तो आप लोग के लिए सबसे बढ़िया होगा Poco X3 Pro। But यहाँ पर आप लोग 5G की कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलता है। अगर आप लोग को 5G फोन चाहिए तो आप लोग या तो Realme X7 या Xiaomi का Mi 10i का तरफ देख सकते हो। दोनों ही काफी बढ़िया 5G फोन है, कोई सा भी एक के लिए आप लोग जा सकते हो। और दोस्तों बाकी आप लोग अगर कोई भी स्पेसिफिक ब्रांड पसंद है तो उसके लिए भी आप लोग जा सकते हो। हम लोग का वीडियो में जो पांच फोन है वो पांचों अलग अलग ब्रांड्स का है, तो आप लोग जो ब्रांड प्रीफर करते हो उसके हिसाब से आप लोग चूज कर सकते हो। तो आज के वीडियो में यही था। आशा करते हैं आप लोग वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो उससे मिलते हैं आप लोग अगला वीडियो में। Till then bye bye.